बाकी रिपोर्ट्स भी आज आएंगी थ्रू द डे और ऑफ कोर्स शाम को और रिपोर्ट्स आएंगी वंस इलेक्शन क्लैरिटी है। UBS ने ऑलरेडी एक रिपोर्ट निकाल दी है चुनाव के नतीजों पर। इस ट्रेंड को देखते हुए UBS का क्या मानना है बाजार को लेकर, election trends and more importantly इसके इंपैक्ट को लेकर? आइए एक बार नुपुर से अपडेट लेते हैं। नुपुर बताइए।
बिल्कुल, सबसे पहले रिपोर्ट आई है UBS की तरफ से। हालांकि थोड़ी सी नेगेटिव आप कह सकते हैं कि ये रिपोर्ट देखने को मिल रही है, क्योंकि अंडरवेट है वो इंडिया पर। उन्होंने तीन सिनेरियो यहाँ पे दिए जो अभी फिलहाल जो नतीजे आ रहे हैं उसके अनुसार उनका कहना है कि अभी तक के जो आंकड़े वो एग्जिट पोल के अनुसार तो उन्हें नहीं नजर आ रहे और जैसे कि हम देख भी सकते हैं उनका कहना है कि बीजेपी एज अ पार्टी अगर मेजोरिटी नहीं आती और अलायंस के साथ गवर्नमेंट बनाती है तो मार्केट के लिए थोड़ा नेगेटिव ये हो सकता है। उनका ऐसा मानना है, उनका कहना है कि यहाँ से तीन सिनेरियो फिलहाल निकल के आते हैं। पहला, प्रधानमंत्री मोदी जी सीएम जो है प्राइम मिनिस्टर बने और उनके साथ जो मिनिस्ट्री में होंगे वो अलायंस के लोग होंगे, तो वहाँ पे एक सबसे बड़ा सिनेरियो पहले ये निकल के आता है, जिसकी वजह से जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज है, रिफॉर्म्स है, वो शायद उतनी इम्पैक्टफुल इम्पैक्टफुली इम्प्लीमेंट ना हो या गवर्नमेंट जो है वो स्मूथली ना चले। पहला सिनेरियो जो है UBS की तरफ से वो ये निकल के आया। दूसरा उनका सिनेरियो में ये कहना है कि एनडीए की सरकार तो बन जाएगी, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी अगर नहीं प्रधानमंत्री बनते हैं और कोई और बनता है तो यहाँ से भी एक नेगेटिव मार्केट के लिए हो सकता है। तीसरा सिनेरियो UBS का कहना है कि बीजेपी के साथ जो है एनडीए में है वो बीजेपी ही छोड़ बीजेपी ही छोड़ दे और इंडिया अलायंस के साथ चले जाए तो यहाँ से तो मार्केट और भी नेगेटिव हो सकता है और जो पॉलिसीज होगी, रिफॉर्म्स होगी, वो भी बहुत बदलाव यहाँ से देखने को मिल सकता है।
तो कुल मिला के UBS तीनों सिनेरियो में नेगेटिव ही कह रहा है है ना?
बिल्कुल सर, क्योंकि वो इंडिया पे अंडरवेट है और उनका कहना है कि पहला ही सिनेरियो मार्केट के लिए पॉजिटिव है,
अच्छा। पहला भी कहाँ पॉजिटिव? पहले वो क्या कह रहे हैं कि भाई सर, सरकार तो बनेगी, ठीक है, लेकिन अलायंस वालों को ज़्यादा मिनिस्ट्री दे देंगे,
लेकिन हाँ वो दे, अगर वो दे दी तो फिर इतने रिफॉर्म्स स्ट्रांगली इम्प्लीमेंट ना हो।
तो भी तो भी वो ढीला ही बोल रहे हैं ना।
हाँ सर, क्योंकि वो अंडरवेट है।
हम्म नहीं तो वो तो ठीक है, वो उनका व्यू है, उसमें कोई बात नहीं है।
वो I think वो अंडरवेट को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पहले से वैल्यूएशन की वजह से अंडरवेट थे और अब उन्हें एक और शायद रीजन मिल गया।
हम्म हम्म हम्म, तो पहला ये, और दूसरा ये कि भाई एनडीए की सरकार बनने के लिए मोदी जी नहीं बनेंगे, ये दूसरा। तीसरा ये कि एनडीए की सरकार ही ना बने, एनडीए वाले भाग के इंडिया में चले जाए, वैसा उसकी उस सिचुएशन में क्या कह रहे हो?
हाँ, उनका कहना है कि पॉलिसीज बिल्कुल चेंज हो जाएगी और वो मार्केट को शायद बिल्कुल भी पसंद ना
तो बेस्ट केस सिनेरियो में वो मजबूत सरकार मान ही नहीं रहे। इफेक्टिवली यही हुआ, राइट?
इफेक्टिवली है
<laughs> जी। और और क्या डिटेल्स है?
सर। बस उनका यही कहना है कि वैल्यूएशन अब यहाँ से जस्टिफाई नहीं होंगे अगर गवर्नमेंट यहाँ से चेंज होती है तो। दूसरा, जो नॉर्मल कॉर्पोरेट अर्निंग्स आएगी उसके हिसाब से ये वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा आई है, इन्हें जस्टिफाई करना डिफिकल्ट होगा, इसलिए वो इंडिया पे अंडरवेट है।
ओके, तो इस समय तो व्यू कुछ पॉजिटिव निकल कर नहीं आ रहा है जहां तक UBS की रिपोर्ट है, but of course through the day और भी रिपोर्ट्स आएंगी, इस पर भी हम फोकस करने वाले हैं।